अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my another vlog. तो आज है संडे का दिन और हमने ये फूल खिले देखे तो हम इधर चले आए क्योंकि इसमें अभी तक फूल नहीं खिल रहे थे।
और इसकी हमने रिपोर्टिंग दो महीने पहले तकरीबन की थी, लेकिन अभी तक कोई फूल नहीं खिले थे। आज इसमें पहली बार फूल खिले हैं, वो भी इतने ढेर सारे एक साथ खिले हैं, यानी कि आज से इसकी flowering का टाइम शुरू हो रहा है। अब ये फ्लावर देता रहेगा। और रिपोर्टिंग करते रहना चाहिए क्योंकि रिपोर्टिंग करने से इतना अच्छा इसमें जो है घनापन आया है। और यहाँ पे सदाबहार का पौधा लगा, इसे हम उखाड़ उखाड़ के फेंकते रहते हैं क्योंकि ये जगह जगह निकल आते हैं। लेकिन फिर हमने देखा लोग इतनी अहमियत इसको देते हैं तो फिर हमने एक पेड़ लगा रहने दिया तो उसमें भी फ्लावर आ गए। और ये तो अपनी जगह खुद ही बना लेते हैं। ये येलो कलर की लिली है और इसमें भी दो तीन कलर आते हैं। पहले मेरे यहाँ पर्पल कलर भी लगा था, लेकिन अब येलो बचा है। तो ये तो जहाँ भी बीज गिरते हैं वहाँ अपनी जगह बना लेते हैं और निकल आते हैं। और इसकी अगर एक अलग से क्यारी बनाई जाए तो बहुत खूबसूरत लगती है। और ये भी जो है हमारे साथ यहाँ का मज़ा ले रहे हैं। सुबह ये इन यहीं पाए जाते हैं। और अभी दो दिन से मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, बारिशें हो रही हैं, तो फिर इनको भी बड़ा मज़ा आ रहा है। ये सुबह सीधे यहीं आते हैं बगीचे में और पूरे बगीचे में घूमा करते हैं। और ये तो मेरा अमरूद का पेड़ है और वो पुराना भी बहुत है, तो आप सब देख ही चुके हैं मेरी कई वीडियो में। लेकिन इसमें अमरूद आ चुके हैं, मगर वही एक पुराना किस्सा है कि हमारे अमरूद बंदर ज़्यादा खाते हैं, हम लोग नहीं खाते हैं, या फिर ये कहें कि वो हम लोगों को खाने ही नहीं देते हैं, खुद ही काट काट के सब डाल जाते हैं। इधर गुलाब भी flowering कर रहा है, लेकिन अभी इसका मौसम नहीं है। ये सर्दियों में ज़्यादा अच्छे खिलते हैं, घने हो जाते हैं। अभी तो चार से पाँच पत्ती वाले ही फूल खिल रहे हैं, तो इसमें अभी सिर्फ चार पाँच पत्ती के हल्के हल्के फूल दिख रहे हैं। अभी जब जैसे जैसे मौसम अच्छा होता जाएगा, सर्दियाँ आती जाएंगी, तो इसमें एकदम घने घने गुलाब खिलते हैं। और ये पेड़ है हमारा गुले फानूस का, और ये गुले फानूस गुल माने फूल होता है, और फानूस जो हम लोग लगाते हैं छतों पे, तो उससे इसका नाम पड़ा है गुले फानूस। ये बहुत खूबसूरत लगता है और जैसे बोगनवेलिया के पेड़ होते हैं उसी तरह ये भी गुच्छों में आते हैं, और लेकिन उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत ये फूल होते हैं। और इसमें भी कई कलर आते हैं, वाइट भी आता है और ये पर्पल होता है। इससे लाइट पर्पल भी हमारे घर पे था, लेकिन अब वो सूख गया है, ख़राब हो गया हमारा पेड़। और ये बहुत खूबसूरत लगता है। और ये फूल जब खिलते हैं तो डेढ़ दो महीने रहते हैं पेड़ में, और उसके बाद हम लोग इसकी कटिंग कर देते हैं, तो फिर नए सिरे से इसमें जो है पत्तियाँ और शाखें आ जाती हैं। कुल मिला के ऐसा लग रहा है कि बाहर का मौसम है, क्योंकि बारिशें हो रही हैं तो पेड़ भी एकदम नहा धो लिए हैं और एकदम ग्रीन ग्रीन से और धुले धुले से लग रहे हैं, तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। और ये फ्लावर देख के तो मज़ा ही आ रहा है। और ये जो ब्लैक शीट दिख रही है, ये हमने इस वजह से बिछाई है क्योंकि पानी जब गिरता है तो फिर यहाँ पे गिट्टियाँ ऐसी निकल आती हैं, छोटी छोटी ईंटें, और मट्टी एकदम जो मट्टी चिकनी होती है वो एकदम ख़राब हो जाती है, बहुत बुरी लगती है। तो हमने इतने में डाल दिया क्योंकि यहाँ पे पानी ज़्यादा गिरता है। और ये भी पेड़ आप देख चुके हैं हमारी पुरानी वीडियो में जो पहले हमने बनाई थी कि ये मौसमी का पेड़ है और इसमें भी फरवरी में फ्लावर आते हैं और इसको बड़ा होते होते पकते पकते नवंबर तक ही पहुंच जाता है। बहुत टाइम लेता है, सबसे ज़्यादा टाइम यही लेता है कि फरवरी में फ्लावर आते हैं और नवंबर तक मौसमी पक पाती है। तो इतना लंबा इंतज़ार करना पड़ता है, उसके बाद भी आधे हम लोगों के हाथ में आते हैं, आधे बंदर साहब खा जाते हैं। और इधर शरीफ़ा लगा है, ये भी आप लोग जानते हैं कि इसमें भी फ्लावर आने वाले हैं क्योंकि ये शरीफ़ा हम लोगों को सर्दियों में खाने को मिलता है। तो अभी फ्लावर नहीं आए हैं और आएंगे उसके बाद दो महीने तक लगते हैं इसमें और शरीफ़ा तैयार हो जाता है, दो ढाई महीने फिर हम लोगों को शरीफ़ा मिल जाता है। बंदर इसे ज़्यादा नहीं छूते हैं क्योंकि हम बता चुके हैं कि शरीफ़ा खाने से बंदर के हाथ गंदे हो जाते हैं और उनका मुंह भी गंदा हो जाता है, इसलिए वो शरीफ़ा नहीं छूते हैं। लेकिन ये भी बड़ी अच्छी बात है हम लोगों के लिए। तो आज बहुत दिनों बाद बगीचे की वीडियो बनाई हमने, फ्लावर देख के मेरा दिल चाहने लगा कि हम वीडियो बनाएं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और किसी अच्छी वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।